श्रिमत भागवत कथा के श्रवन मात्र से मानव के समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं तता जिस स्थान पर श्रिमत भागवत कथा आयूजित की जाती है उस स्थान का पुन्य उद्य हो जाता है ये बादे माजी के चेमफुल गाउं में आयूजी श्रीमत भागवत कथा सप्ताह ग्यान यगे को संबोधित करते हुए काशी सिपधारे प्रवाचक आचार शंकर मारतंडजी महराज ने कही उन्होंने कहा कि श्रीमत भागवत कथा से न सिर्फ वातावरन पवित्र होता है बलकि कथा श्रवर से समाच का नैतिक उत्थान भी होता है कथा यगे के प्रमुक कारिकरता तरण कुमार पांडे ने बताए कि 22 जनवरी से 28 जनवरी तक चलने वाले अनुष्ठान में शोताओं की भारी भीर उमड रही है उदर यगे परसर में लगे मेले में बच्चे जूला चर्की तथा जले भी वचाटा दी कल्लत पठा रहे हैं माजी से वे रेसिंग के रिपोर्ट धन अमुल्य समय दे करके अपना यह मानव जीवन को आप कृतार्त करें जैदाओं को बहुत अनीक प्रकायर के सब्दों से आहलादित करके और उन्हें ठगी कह करके भेज दिये कि देखो अभक्ताओंस ताओंस्य विग्याया नादा दुश्य कथा मृतम अगर तुम भक्त बन करके आते तो यह जो श्रीमत भागवत महा पुराण की कथा है वह समस्त भावुक भक्त तथा जो पापात्मा है चाहे वह प्रेतात्मा हो चाहे वह पुन्यात्मा हो सब के लिए सरल और सहज रूप से यह उन्हें प्राप्त है लेकिन तुम एग ठग बन करके आए हो सवधागर बन करके आए हो इसलिए यह स्रीमत भागवत पुराण रूपी जो कथामरित में प्रिक्षित को पान कराने जा रहा हूं इसका अधिकार में तुम्हें कदापी नहीं दे सकता हूं इसलिए देवताओं को भगवान सुगदेव ने ठगी कह करके और डांट करके उन्हें भगा दिया कि जाओ और इस हरी कथाम्रित का अधिकारी तुम नहीं हो। अतहा इससे हमें यह पता चलता है कि यह जो स्वरग का अम्रित है उससे कई हजार गुणा अधिक महत्व या स्रीमत भागवत महापुरान कथा का है। जिस कथा के एक अक्षर मात्र सर्वन करने मात्र से व्यक्ति का मनुष्य मात्र का कल्यान होता है। स्तमस्त पाप ताप संताप दूर हो करके और भग की ज्यान और वईराग्य से युक्त हो करके भगवान स्री कृष्ण के चरणों का सेवा करके और भगवान के वह सत्य वैकुंत धाम को प्राप्त होते हैं। यहां अत्यन्त महिमा हमारे स्रीमत भागवत महापुरान कथा का है।